Hey guys, welcome back to my channel. Hope you are doing good. तो आज हमारे किचन में बन रहा है टमाटर का बहुत ही खास रेसिपी, जिसके लिए टमाटर अच्छे से धुल चुके हैं और यहाँ पर ना मैं एकदम अच्छे से पोंछ रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं एक storable recipe बनाने वाली हूँ जिसके लिए उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो अब हम यहाँ पर लेंगे चॉपिंग बोर्ड, जिसमें हम टमाटर कट कर लेंगे। तो जो टमाटर के ऊपर वाला और नीचे वाला पोर्शन होता है ना, ये वाला, तो इसे हटा लेना है और इस तरह से सारे टमाटर हम हटाकर कट कर लेंगे। तो बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है। अराउंड वन के जी टमाटर होंगे। तो आज टमाटर का pickle बन रहा है जो कि स्टोरेबल है, बहुत लंबे टाइम तक नहीं, लेकिन कुछ दिन के लिए ये स्टोर किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, आप ट्रैवलिंग में भी इसे लेकर जा सकते हो। तो यहाँ पर वन के जी के अराउंड टमाटर थे जो धुल के कट चुके हैं। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ कढ़ाई, तो गैस ऑन किया है। अब जो है ना, इसमें बिना तेल के इस टमाटर को गला लेना है। तो इसका जो भी पानी निकलेगा उसी में इसे हम गलाएंगे पाँच दस मिनट के लिए। तो एक बार मिक्स कर लेते हैं, जो भी एयर होगा रिलीज़ होगा। फिर प्लेट ढकनी है और इसे दस मिनट के लिए पका लेना है। इसे मैं साइड में ट्रांसफ़र करती हूँ और यहाँ पर ना जो achar का मसाला होता है वो प्रिपेयर करेंगे। तो जो तड़का पैन है मैंने उसी में प्रिपेयर किया है। यहाँ पर डाला है एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच मेथी दाना। दोनों को अच्छी तरह से भून लेंगे, हार्डली दो मिनट लगेगा। फिर गैस की फ्लेम बंद की है और इसे थोड़ा सा मिक्स करके ठंडा होने के लिए रख लेंगे साइड में बिफोर ग्राइंडिंग। तो ये जो है ना टमाटर एकदम अच्छे से आप देख सकते हो कैसे इसका पानी छूटने लगा है। बस ऐसे ही इसे गलाना है, पूरा ड्राई कर लेना है। उससे पहले ना इसमें थोड़ा सा इमली डालेंगे हम। तो इमली में का जो भी स्किन या फिर इस तरह के बाल वगैरह होते हैं ना, वो सारा हम हटा देंगे। मतलब जो इमली के स्किन का ही बाल वगैरह होता है वो सारा हटा देंगे, जो कि हमारे achar में बीच बीच में वो ना आए। तो इस तरह से मैंने सारा हटा लिया और इमली इसमें डाल दी है। तो अराउंड टू टेबल स्पून इमली डाली होगी। यहाँ पर ना गुड़ भी डालना है, एक छोटा सा टुकड़ा, जिसका बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। समहाउ मैं भूल गई थी। तो अब इसे हम पका लेंगे अगेन पाँच दस मिनट के लिए। तब तक के लिए हम जो जीरा और मेथी दाना भुना हुआ था उसका बना लेंगे यहाँ पर पाउडर। एकदम फाइन पाउडर बना लेना है। और यहाँ पर जो है ना इमली और टमाटर अच्छे से पक चुका है। अब इसे मैश कर लेंगे चम्मच से ही और फिर इसके अंदर हमने जो प्रिपेयर किया हुआ जीरा और मेथी का पाउडर था वो डालेंगे। इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस pickle में। और यहाँ पर ना अब हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, जितना तीखा आपको पसंद हो उस हिसाब से। यहाँ पर मैंने एक चम्मच डाला है, फिर आधा चम्मच हल्दी और जो नमक है एक चम्मच से ज़्यादा डाला है। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को टमाटर के साथ में अगेन दो तीन मिनट के लिए ढककर पका लेंगे, जिससे कि मसाले एकदम अच्छे से पक जाए इमली और टमाटर के साथ में। तो अब ना जिसमें हमने पीसा था जीरा और मेथी दाना, बस उसी में थोड़ा सा लहसुन डाल के पीस लिया और रख लिया साइड में। तो यहाँ पर टमाटर जो है ना, आप देख सकते हो कैसे कढ़ाई छूट, छोड़ने लगा है। इसका मतलब इसमें जो भी मॉइस्चर होगा ना, वो सारा हट चुका है। तो इस achar को इतना पकाना है जब तक ये छूटने लगेगा। इसमें 20 से 25 मिनट लगेंगे मतलब कंप्लीट प्रोसीजर में। और ये जो है, अब हम रख लेंगे साइड में। यहाँ पर अब इसका तड़का प्रिपेयर करना है। तो तड़के के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक छोटा सा पैन, जिसमें डालेंगे तेल। यहाँ पर तेल का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे, अराउंड टू थ्री टेबल स्पून। फिर तेल अच्छे से गर्म होने देना है। फिर इसमें हम डालेंगे राई, यहाँ पर चना दाल, उड़द दाल और सूखी हुई लाल मिर्च, इसे भी डालना है। इन्हें तब तक पकाना है जब तक अच्छे से ये क्रिस्पी ना हो जाए। फिर हमने प्रिपेयर किया हुआ लहसुन का पेस्ट, साथ ही थोड़ा सा हींग, थोड़े से करी पत्ते और इन सबको लो फ्लेम पर एकदम अच्छी तरह से पकाना है जिससे कि इसका मॉइस्चर पूरा हट जाए। तो यहाँ पर ना मैंने एकदम अच्छे से इसे मिक्स करते हुए भून लिया है। आप देख सकते हो कैसे इसका कलर थोड़ा सा गोल्डन हो गया है। अब तड़का हम डालेंगे हमने प्रिपेयर किए हुए pickle में। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये achar ना आप ऊपर तीन चार दिन आराम से स्टोर कर सकते हो, ट्रैवलिंग में लेकर जा सकते हो, बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगता है। और फ्रिज के अंदर पंद्रह दिन तक स्टोर करके इसे खा सकते हो। मुझे ये प्लेन चावल के साथ में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ना सबसे पहले प्लेन राइस के साथ में मैंने इसे खाया, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, do try. और रेसिपी पसंद आ रही है तो एक बार लाइक करना, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।